नमस्कार, मैं हूं हिमांशु शर्मा। सियासी चौक के मुद्दे को लेकर आज हम पहुंचे हैं गाजियाबाद के नेहरू नगर में। आज का मुद्दा बेहद अहम रहने वाला है। दरअसल मुद्दा है, क्या वाकई मानवता मरती जा रही है? क्या एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को बचाने के लिए सड़क पर नहीं रुकता है? आखिरकार क्यों? ये एक बड़ा सवाल है और ऐसे ही सवालों को जानने के लिए हम आम जनता के पास पहुंचे हैं। तमाम लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिनसे हम बातचीत करेंगे, अलग-अलग सवालों पर उनकी प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया जानेंगे, राय जानेंगे और जानेंगे आखिरकार ऐसा क्यों होता जा रहा है। जैसे जैसे हाईटेक जमाना होता जा रहा है, आम जनता का जो सीना है वो इतना कठोर क्यों होता जा रहा है कि दूसरे की मदद के लिए आगे नहीं पहुंचते हैं। घटना का जिक्र हम कर लेते हैं। कानपुर के अंदर एक ऑफिसर डूबते हैं, उनको बचाने के लिए गोताखोरों से पैसों के बारे में तो बातचीत की जाती है, उनका वीडियो तो बनाया जाता है, लेकिन बचाता कोई नहीं है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? बात कर लेते हैं सबसे पहले आपसे। बाबूजी, आपका नाम जानना चाहूंगा।
प्रकाश नारायण सिंह।
आपने कानपुर की घटना का तो सुना ही होगा और वीडियो भी आपने देखा होगा।
कानपुर की घटना का जिक्र हो रहा है कि एक अधिकारी हैं जो डूब रहे हैं, कुछ लोग बात कर रहे हैं उन गोताखोरों से पैसे के लिए, और बात करके लोग कुछ वीडियो बना रहे हैं कि जबकि उसमें कुछ ऐसा भी लोग तैराक होंगे जो कि कुछ ना कुछ सहायता कर सकते थे। कुछ भले वीडियो बना रहे हैं किंतु कुछ उसमें तैराक हो सकते हैं, किंतु मानवता इतनी खत्म हो चुकी है कि पैसे के लिए गोताखोरों ने उनको नहीं बचाया। कि जबकि उनको बचाने के बाद अगर ऐसा करते, हो सकता है कि पैसे उनको मिल जाते, जो बचाने वाला वो खुद जो मुँह मांगी उनको रकम दे सकता था।
तो लग रहा है कि इंसानियत कहीं ना कहीं खोती जा रही है,
इंसानियत इंसानियत मरती जा रही है। दूसरा एक और है कि हम आपसी आपस में बैठ के कहीं बातचीत नहीं करते। हम लोग अगर चार लोग ही बैठे हैं तो अपने अपने मोबाइल में खोए रहते हैं। तो उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि हम लोग मोबाइल में खोए रहते हैं, आपस में बात नहीं करते, तो उससे हमारी जो दूरियां बढ़ रही हैं। एक दू, एक दूसरे एक दूसरे के प्रति प्यार कम होता जा रहा है।
बिल्कुल एकदम सही बात इन्होंने एक मुद्दा उठाया है कि अब जो एक दूसरे के प्रति प्यार है वो कम हो रहा है। अगर हम चार लोग आपस में बैठे हैं तो अपने अपने मोबाइल फोन में लगे रहते हैं, कम्युनिकेशन गैप होता जा रहा है। क्या बाबूजी आप भी मानते हैं कम्युनिकेशन गैप कम होने से इंसानियत कम होती जा रही है? अगर पड़ोस में कोई लड़ाई हो रही है तो बचाने की जगह हम वीडियो बनाने लगते हैं, उसका वीडियो प्रसारण करने लगते हैं, लेकिन बचाने के लिए हाथ नहीं उठता है, मन घबराता है। ऐसा क्यों हो रहा है?
मानवता की जो सीमा है उसमें कमी आ रही है और समाज में कुछ कानून का भय, कुछ आपसी रंजिश का भय और भी कुछ ऐसी परिस्थितियां हैं जिसके कारण मनुष्य बचता नज़र आ रहा है और अपने आप को बचाता नज़र आ रहा है।
अच्छा, ये सब अभी देखने को मिल रहा है, लेकिन पहले के अगर हम जमाने में बात करें या एक दशक पहले हम चले जाएं तो तमाम लोग रुक जाया करते थे, बचाते थे, बातचीत किया करते थे, कहीं मारपीट होती थी तो टोकते थे कि आप क्यों लड़ रहे हैं, क्या हो गया है। अब क्यों नहीं? ऐसा क्यों? क्योंकि आपने तो तमाम दशक देख लिए हैं, आप भी मौजूद रहे होंगे उन समय पर।
हाँ, वो समय भी हमने देखे हैं जब संयुक्त परिवारों में सभी लोग रहते थे, एकजुटता की भावना से रहते थे, सहयोग की भावना थी, एक दूसरे में मर मिटने के लिए तैयार रहते थे।
तैयार रहते थे।
तो उस समय में सभी लोगों का, किसी का भी दर्द है तो सबका दर्द है और किसी का भी खुशी है तो सब लोग शामिल हुआ करते थे। अब समाज में कुछ ऐसी नफरत किन्हीं कारणों से हो रही है, जाति का कुछ आधारों से, जिनसे इस प्रक्रिया में कमी बेशी आ रही है, मानवता और सहानुभूति नज़र नहीं आ रही है।
बिल्कुल, मानवता और सहानुभूति जो है अब वो नजर नहीं आ रही है। आपका क्या मानना है, क्या वाकई इंसानियत अब खत्म होती जा रही है? दिलों में एक दूसरे के प्रति जो प्रेम भाव रहता था वो अब धीरे-धीरे खत्म हो रहा है?
मेरा नाम पंकज भारद्वाज है और मैं ग्राम परिपाटी से आता हूँ। और ये जो मानवता है ये दिन पे दिन कमज़ोर होती जा रही है। पहले गांव समाज में आप देखते थे, बालक अगर दो गुट लड़ रहे हैं तो तीसरा राह चलता हुआ आदमी रुक जाता था और वो कहता भैया क्यों लड़ रहे हो, दोनों का छुटकारा कराता था, दोनों कहता तू अपने घर जा और तू अपने घर जा। अब तो लोग किसी का झगड़ा हो जाता है तो उसमें साजिश करते हैं, कोई फैसले की बात नहीं करता। मानवता दिन पे दिन खत्म हो रही है। कोई रोड पर एक्सीडेंट हो जाए, लोग डॉक्टर के नहीं लेके जाता।
इसके पीछे की वजह क्या मानते हैं आप? एग्जाम्पल तो आप दे रहे हैं, हो क्यों रहा है ये? क्या पीछे उसके पीछे क्यों?
मानवता कमजोर होती जा रही है। लोग मोबाइलों में व्यस्त हो गए, लोग अपने बुजुर्गों के पास नहीं बैठते, पुरानी बात नहीं करते।
हम्म,
अब लोग मोबाइल में व्यस्त हैं, मानवता खत्म होती जा रही है। लोग मोबाइल से एक्सीडेंट हो गया उसको डॉक्टर के नहीं लेके जाएंगे, उसकी वीडियो बना के सबसे पहले फेसबुक पर चलाएंगे, लाइव चलाएंगे।
बिल्कुल लाइव चलाएंगे, मोबाइल से वीडियो बनाने लगेंगे, लेकिन बचाने के लिए कोई नहीं आएगा। थोड़ा साइड हो जाते हैं, गाड़ी पास हो रही है। आपका नाम भी जान लेता हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम वैभव पराशर है। मैं आपसे दो बिंदु रखना चाहता हूँ। आज के हालात के लिए जो जिम्मेदार है वो दो चीज़ें हैं। एक तो है इंसान का स्वार्थी बन जाना। लोग जो हैं आज की डेट में स्वार्थी बन गए हैं, वो देखते हैं कि हमारा क्या फ़ायदा हो रहा है, तो इस चक्कर में इंसान पहले अपना फ़ायदा देखने लगा है, जो कि बहुत बेकार चीज़ है, मानवता के लिए बिल्कुल ही ख़राब चीज़ है। दूसरी चीज़ है कि जो लोग हम संस्कारों की कमी हो गई है, भारतीय संस्कृता सभ्यता का हम हवाला दें, एक सामाजिक व्यक्ति होता है तो सब चार लोगों से बात करता है, दस जगह बैठते हैं, लोगों का ख्याल रखते हैं, कहीं मन मुटाव है तो उसको दूरी को दूर किया जाता है। आज की डेट में हम लोगों ने टेक्नोलॉजी को ईजाद किया था अपने मानवता के हितों को बढ़ाने के लिए, लेकिन आज की डेट में हमने उस मानवता के नाम पे, उस टेक्नोलॉजी के नाम पे मोबाइल में घुसे रहते हैं, वर्चुअल वर्ल्ड में आ गए।
यानी टेक्नोलॉजी ही मानवता को खाती जा रही है, आप ये कहना चाह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी तो आई, लेकिन टेक्नोलॉजी ने जो इंसानियत थी उसको कम कर दिया है, लोगों के अंदर जो एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव था उसको कम कर दिया है।
ये भी ये उसका एक दुष्प्रभाव है। टेक्नोलॉजी का यूज़ हमें करना चाहिए था सामाजिकता के लिए, मानवता के लिए, लेकिन हम उसको देखेंगे आप टेक्नोलॉजी के यूज़ से बहुत जगह जहां मानवता की ज़रूरत होती है उसका फ़ायदा भी मिलता है, लेकिन ये निगेटिव पार्ट है, लोग मोबाइल में लगे रहते हैं। दूसरा है संस्कारों की कमी होना, लोगों का स्वार्थी होना, सोचते हैं कि मेरा फ़ायदा नहीं है, मेरे घर में नहीं हो रहा हमला तो मैं क्यों बोलूँ, मेरे पड़ोसी की चोरी हो रही है तो मैं क्यों बोलूँ, मैं वीडियो बना के डाल दूँगा, मज़े लेते हैं।
उसमें मजे लेते हैं उल्टा।
और फिर दूसरी बात, ये सोशल मीडिया के माध्यम से जब से पैसा मिलने लगा है, लोग उससे अर्निंग करने लगे हैं, डिजिटल इन्फ्लुएंसर बन गए हैं, एंटरप्रेन्योर बन गए हैं, तो उससे लोग सोचते हैं कि ये ऐसा इंसिडेंट है, इसकी मैं वीडियो बना के डालूंगा, वायरल होगी, मुझे पैसे मिलेंगे, और वो भूल जाता था मेरे फॉलोअर्स बढ़ेंगे, वो भूल जाता है कि वहाँ मानवता की हत्या हो रही है।
मेरे फॉलोअर्स बढ़ेंगे। बिल्कुल एकदम सही सही मुद्दा है कि फॉलोअर्स बढ़ेंगे। अगर आप फेसबुक पर, ट्विटर पर या सोशल साइट्स पर उन वीडियो को डालते हैं तो आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे। अगर कहीं कोई घटना हो रही है, कोई एक्सीडेंट हो गया है, तो आप वीडियो तो बनाने लगेंगे, लेकिन उनकी मदद के लिए आप नहीं पहुंचेंगे, उनको गाड़ी से निकालने की कोशिश आप नहीं करेंगे। इसीलिए कहा जा रहा है कि अब मानवता जो है खत्म होती हुई दिखाई दे रही है। ऐसा लगने लगा है कि लोग अपने लिए जी रहे हैं, दूसरों के लिए जीना, जीना लोगों ने छोड़ दिया है। महिला भी हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आपका नाम जानना चाहूंगा।
मेरा नाम ममता झा है।
ममता जी, आपका क्या मानना है, वाकई अब मानवता जो है एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव कम होने लगा है और इंसानियत की अगर हम बात करें तो इंसानियत तो रही ही नहीं, एक दूसरे के बचाने के लिए कोई सामने नहीं आता है, वीडियो बनाने लगते हैं लोग।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं खुद महिला हूँ और मैं खुद दो बच्चों की माँ हूँ, तो मेरा तो कंसर्न ज़्यादा महिलाओं को लेकर रहता है। अभी आप देखिए, कुछ टाइम पहले मुंबई में एक घटना हुई थी। एक महिला थी, उनके एक दोस्त थे या जो भी उनके परिचित रहे होंगे, उन्होंने खुलेआम रोड पे उन पे अटैक किया, पत्थर से उसको कुचल दिया गया। मतलब वो दृश्य इतना मार्मिक था कि हम मतलब उस, हम जैसे लोग उसको देख भी नहीं सकते, और लोग इतने गुजर रहे थे उस रोड से, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं हुई एक लड़के को रोकने की कि दस बंदे उसको रोक सकें। क्यों? लोग वीडियो बना रहे हैं, वो वीडियो के माध्यम से ही हमारे तक पहुंचा कि किस तरह से उसको मारा गया उस लड़की को, लेकिन किसी की इतनी हिम्मत नहीं हुई लोगों की कि उसको आके रोकें। आप देखो, मैं हूँ, मैं खुद महिला हूँ, मैं रोड पे चल
यानी एक इंसान दूसरे इंसान का दर्द नहीं समझ रहा है, लेकिन वीडियो जरूर बनाने में लग रहा है कि मैं वीडियो बना लूं, मैं देखकर रुक जरूर लूंगा, क्योंकि रोड जाम जरूर हो जाएगा, ट्रैफिक जाम।
दर्द नहीं समझ रहा है। आप ये देखिए ना, कल आप भी उनकी जगह हो सकते हैं।
हम और आप ये जरूर देखते हैं कि कहीं कोई हादसा हो गया है, उस हादसे को देखने के लिए रुक तो जाएंगे, लेकिन मदद के लिए शायद ही गाड़ी से कोई उतरता है, ये देखने को मिलता है। सर, आपका नाम जानना चाहूंगा।
मेरा नाम भोपाल सिंह है।
सिंह साहब, क्या कहेंगे जो आजकल समाज के अंदर चीजें देखने को मिल रही हैं, लोग अपने में व्यस्त हैं, सामाजिकता एक तो खत्म होती जा रही है, इंसान का दूसरे इंसान के प्रति जो प्रेम व्यवहार था वो खत्म होता जा रहा है, या सड़क से गुजरते हुए हम देखते हैं तमाम लोग, अगर कहीं हादसा होता था हम और आप रुक कर मदद करते थे, लेकिन आज मोबाइल से वीडियो बनाने में लोग शुमार हो चुके हैं।
बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूँगा कि जब भी कोई ऐसी घटना घटती है तो उसमें सबसे बड़ा रोल होता है, अंदर आदमी के डर बैठा होता है कि मैं अगर इस काम को कर दूंगा, अगर मैं इसको लेके जाऊंगा हॉस्पिटल तो मेरे ऊपर कोई ना कोई केस लग जाएगा। तो वो अंदर से डरा होता है कि भाई मैं किस तरह से इसको लेके जाऊं, पब्लिक का काम करूं तो पब्लिक अगर सपोर्ट करे उस आदमी को कि भाई हम तेरे साथ खड़े हुए हैं, या पब्लिक समाज उसके साथ जुड़ जाए कि भाई इस बंदे की मदद करो, ये लेके गया है हॉस्पिटल। एक केस मेरे साथ भी हुआ था, मेरे भाई का लड़का था छोटा, यहीं हापुड़ चुंगी पर उसको चोट लगी, तो वो एक गाड़ी वाला जो चोट लगी उसको हॉस्पिटल लेके गया और हमने उसको बिल्कुल आज़ाद कर दिया कि तैने कम से कम इसको लाके हॉस्पिटल में भर्ती किया है, भाई तेरा कोई दोष नहीं है। अगर आप यहाँ लेके नहीं आते तो सब लोग कहने लगे मेरे से नहीं इसको पकड़ो यार, इसकी जो जेल कराओ, इसको सज़ा कराओ। तो मैंने कहा बिल्कुल नहीं, अगर समाज में ये बात बैठ जाए कि जो आदमी भाई हेल्प कर रहा है उसकी सब लोग हेल्प करें, उसके साथ खड़े हो जाएं, तो मैं कहता हूँ हर आदमी खड़ा हो जाएगा बचाने के लिए। समाज के अंदर एक दूसरे के साथ प्रेम जो है वो ख़त्म हो गया है।
तो ये जागरूकता कैसे लाई जाए?
तो जागरूकता के लिए समाज में सब लोग एक साथ बैठें उठें, कोई ऐसे प्रोग्राम हो जिससे लोगों को पता चले, अपने बच्चों को पता लगे बैठ करके भाई ऐसा करना चाहिए, इससे ऐसा होता है। लेकिन कोई बैठता ही नहीं है, अब सब मोबाइल में ही लगे रहते हैं। प्रॉब्लम ये है।
बिल्कुल, आपका नाम जानना चाहूँगा।
जी, मैं भीम शर्मा।
शर्मा जी, क्या कहेंगे जिस तरह से आजकल एक इंसान का दूसरे इंसान के प्रति प्रेम भाव कम होता जा रहा है, कहीं कोई हैपनिंग होती है तो लोग जाते नहीं हैं, दूसरे फ्लैट में अगर एक फ्लैट के अंदर चोरी हो रही है, एक फ्लैट के अंदर किसी को बंधक बना लिया है तो कोशिश ही नहीं होती है, डर ऐसा लग जाता है, उसको कोशिश ही नहीं करता कोई बचाने की। जो होना होता है कह रहे कि होने दो, हमारे साथ तो हम तो सेफ हैं, हम तो सुरक्षित हैं, सब अपना अपना सोचने लगते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है?
देखिए, आज के टाइम में अपना बचाव सर्वप्रथम व्यक्ति सोचता है कि मेरा बचाव हो जाए, मैं अ, पुलिस के द्वारा प्रताड़ित ना किया जाऊं, इस डर से वह अपने को बचा के चलता है। अभी जैसे आपने डूबने की घटना बताई, वो भी हमने सुनी है, उसमें कोई वीडियो बनाता रहा या कोई पैसे की मांग को करता रहा। इंसानियत लोगों में ख़त्म हो चुकी है। वो कारण क्या है कि हम व्यक्तिगत ही अपनी इंसानियत खो चुके हैं। आप देखिए, पहले कच्चे मकान थे तो पक्के रिश्ते रहा करते थे, और आज पक्के मकान हैं, कच्चे रिश्ते हैं।
ये बहुत बड़ी बात कही है। वाकई जब कच्चे मकान हुआ करते थे तो रिश्ते इतने ज़्यादा मजबूत थे कि किसी की हिम्मत नहीं हुआ करती थी कि कोई किसी को आकर छेड़ जाए या कुछ कह जाए। लेकिन आज मकान बेशक पक्के बन गए हैं, लेकिन जो रिश्तों की मजबूती थी वो इतनी कमज़ोर हो गई है कि बाहर वाला आके उसका फ़ायदा उठा लेता है। आपसे भी बात करना चाहूँगा, आपका नाम?
गिरीश अवस्थी।
अवस्थी साहब, क्या कहेंगे, इंसान दूसरे इंसान के प्रति इतना गैर जिम्मेदाराना क्यों हो गया है? क्यों दूसरे की पीड़ा को अपनी पीड़ा नहीं समझते हैं लोग? कहते हैं मर रहा है तो मरने दो, हमें क्या।
देखिए, आजकल एक मेन चीज़ हो रही है कि फॉलोअर्स बढ़ाओ। मोबाइल पर ये बड़ा सिस्टम है कि कहीं भी कुछ होता दिख रहा है तुरंत वीडियो बना के और अपने फॉलोअर्स बढ़ाओ, पैसे आमदनी करवाओ। दूसरी बात, अपने संस्कार। पहले बुजुर्गों के साथ सब बैठते थे, सारे ज्ञान मिलता था कैसे पड़ोसी की हेल्प करनी है, कोई भी पड़ोसी बीमार है तो रात में जाके बच्चा उसको संभालता था।
सही बात।
और आजकल वो सब खत्म हो गया। मेन चीज़ है मोबाइल, मेन चीज़ है मोबाइल, क्यों सब मोबाइल में लगे हुए हैं।
तो टेक्नोलॉजी भी एक बड़ी वजह आप मान रहे हैं कि मोबाइल में सब व्यस्त रहते हैं, आपस में बातचीत नहीं करते हैं, कम्युनिकेशन कम हो गया है आपस में।
एक पुरानी कहावत मैंने हमारे बुजुर्गों से सुनी है कि जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। तो एक थोड़ा बहुत वही चलता आ रहा है। विवेकानंद जी ये कहते थे कि मैं ये सोचता हूँ कि पश्चिमी देशों की सभ्यता भारत में ना आ जाए, वो आज आ गई है पश्चिमी देशों की, सारा सिस्टम वही चल रहा है।
बाकी आपको लगता है ना कि जब घटनाएं कहीं होती हैं, जहां जाते हैं हम देखते हैं, तो उन घटनाओं के बाद हम वीडियो देखते हैं और ऐसी वीडियो जब हम टेलीविज़न पर न्यूज़ के माध्यम से हमें पता चलती है कि घटना हो रही है, अगर उसको बचाने की कोशिश की जाती तो शायद वो बच जाता, लेकिन कोशिश ही नहीं की जाती।
जी बिल्कुल, जैसा कि हम देखते हैं, न्यूज़ों में देखते हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से हम देखते हैं, उस घटना को देखने के बाद हृदय बड़ा परेशान हो जाता है। परंतु अगर हम मौके पर रहते हैं तो ये नहीं सोच पाते हैं, वीडियो बनाने में लग जाते हैं या दूसरों को सलाह देने में लग जाते हैं। ये मानवता की दृष्टि से बहुत ही नकारात्मक सोच है। मेरा तो यही मानना है कि हम अपनी मानवता को जागरूक करें और ऐसे कहीं भी कोई ऐसी घटना हो कि हम एक व्यक्ति का जीवन बचा सकें तो उसके लिए प्रेरित हम और औरों को करें। सबसे पहले हम अपने घर से ही ये प्रेरित करें। तो जी जी जी।
शुरुआत अपने घर से करनी चाहिए, इनका कहना है। आखिर में महिला से बात कर लेते हैं। आखिर में आपसे ही पूछना चाहूँगा, महिलाओं के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि महिलाएं भी कंधे से कंधा मिलाकर ही जब चलेंगी तब जाकर अवेयरनेस आएगी, लोग जागरूक होंगे, तो उनको भी आगे उतरना चाहिए, क्योंकि डर महिलाओं में सबसे ज़्यादा रहता है। अगर कोई घटना कहीं पर हो रही है तो महिलाएं सबसे पहले वहां से जाती हैं।
नहीं, मेरा कहने का मतलब ये है कि महिलाओं को आगे आना चाहिए। और देखिए, महिलाएं महिलाओं का दुख समझ सकती हैं, तो कहीं पे भी कोई अगर ऐसी इस तरह की कोई घटना घट रही है तो महिलाओं को सबसे पहले आगे आना चाहिए और उसका विरोध करना चाहिए। ठीक है, अगर हम खुद सक्षम नहीं हो पाते हैं, हम वीक हैं, हम सक्षम नहीं है उस चीज़ का विरोध करने के लिए उस समय, तो हम पुलिस को कॉल कर सकते हैं और लोगों को हम इन्फॉर्म कर सकते हैं उस चीज़ के लिए, और हम आगे बुला सकते हैं और उसका हमें सपोर्ट करना चाहिए। उस जगह से हमें जाना नहीं चाहिए। आप देखिए, कल उस जगह पे हम भी हो सकते हैं, हमारे कोई अपने भी हो सकते हैं, क्या हम उनको छोड़ के चले जाएंगे उस स्थिति में?
ऐसी परिस्थिति में हमें अपने आप को भी रखकर देखना चाहिए, अपने परिजनों को, अपने परिवार के किसी सदस्य को भी रखकर देखना चाहिए। हमारे साथ भी ऐसी घटनाएं हो सकती हैं, तो ऐसे में कहीं कोई घटना अगर हो सकती है, किसी को आप बचा सकते हैं तो आपको बचाना चाहिए, ऐसा लोगों को कहना है। और शुरुआत अपने घर से करनी चाहिए।
लोगों में संवेदनशीलता खत्म होती जा रही है। उनके सामने हादसा हो जाता है, हत्या हो जाती है या लोगों के ऊपर हमला हो जाता है, लेकिन लोग एक दूसरे को बचाने के लिए सामने नहीं आते। कारण क्या है? क्या लोग पुलिस से डरते हैं? लोग पचड़े में पड़ना नहीं चाहते? समाज में संवेदनहीनता आ रही है, लोग कायर हो रहे हैं, समाज कायर हो रहा है। क्या वजह है? कानपुर के तमाम लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर लोग क्या सोचते हैं, क्यों लोग एक दूसरे की मदद नहीं कर रहे हैं, क्या लोगों में इंसानियत खत्म हो रही है। वैसे आप बताइए, क्या लगता है आजकल जो विवाद होते हैं, लोग अपनी आंखों के सामने देखते रहते हैं, लेकिन किसी को कोई बचाने नहीं आता।
वो यही है ना कि कोई किसी के पचड़े में पड़ना नहीं चाहता, सब अपना पल्ला झाड़ कर कहते अपना रास्ता चलो, काई के लिए मुसीबत मोल लें, इसलिए कोई भी पड़ना नहीं चाहता।
आज से कुछ साल पहले की अगर बात की जाए तो ऐसा नहीं था, लोग एक दूसरे की बात करते थे, एक दूसरे को बचाते थे, एक दूसरे की मदद करते थे, लेकिन अब ऐसा अचानक से क्या हो गया?
ये कि लोग बताए ना किसी कोई अप, हम अपने अंदर किसी के ना इंसानियत सब खत्म हो गई है।
इंसानियत खत्म हो गया आपको लगता है? क्या लगता है भाई साहब, क्यों आप आज आजकल लोग एक दूसरे की मदद नहीं करते? लोग देखते हैं कि हादसा हो गया, आदमी तड़प रहा है, लोग वीडियो बनाते रहते हैं, उसको अस्पताल नहीं ले जाते।
और क्या अस्पताल नहीं ले जाते। अभी एक हादसा हो गया था हमारे बच्चे के साथ। हमारा बच्चा और उसका साथी जा रहा था, ये शास्त्री चौक की बगल की बात है। तो एक लड़की को लड़का छेड़ रहा था, तो उसने कहा भैया हमको बचा लो, तो उन्होंने बचाया, उनके हाथापाई होने लगी, तब तक पुलिस आ गई। हमारे बच्चों को भी बंद कर दिया, उसके साथी को बंद कर दिया, सुबह शाम तक बिठाए रखा। इसलिए डर की वजह से युवा पीढ़ी बहुत डरती है, कहीं पचड़े में फंस जाए, केस मुकदमा लग जाएगा, आगे भविष्य में कोई सरकारी नौकरी या कोई लाभ ना मिल पाए, इसलिए और डरते हैं। जबकि इसमें सरकार को प्रोत्साहन देना चाहिए, जो अगर किसी की मदद करती है। पुलिस भी इस पुलिस में भी इसका रवैया सही नहीं रहता पुलिस वालों का।
जो आदमी मदद करते हैं उनको भी परेशान करते हैं वो।
हाँ बिल्कुल भाई साहब, सुबह शाम तक बच्चे को वहाँ बिठाए रखा, हम भी हाथ पैर जोड़े, बहुत प्रयास किया, तो बड़ी मुश्किल में उन्होंने छोड़ा। तो इसलिए जनता डरती है भाई साहब, बस ये कहा।
पहले ऐसा माहौल नहीं था, पहले पुलिस भी इस तरीके से नहीं पेश आती थी और लोग एक दूसरे की मदद करते थे। कोई किसी को पीट रहा है तो लोग बीच बचाव कर दिया करते थे, अब क्यों नहीं करते?
यही बात है ना कि हर आदमी यही सोचता है कि ना किसी ना किसी के लफड़े में अगर फंस जाऊं तो कल को पुलिस वाले कहेंगे दोपहर को भी आओ, शाम को भी आओ, रात को भी आओ, और जब तक ये केस सॉल्व नहीं हो जाता तब तक आपको यहाँ ही पे रहना पड़ेगा। कोई भी इमरजेंसी हो, कहीं हमें आना जाना, हम जा भी नहीं सकते। अब हम घर में डर के मारे चोरों की तरह हमें बैठे, हम ही बैठे हुए हैं चोरों की तरह, जैसे हम ही ने कोई मुकदमा कर दिया हो। तो इस वजह से कोई आदमी पछड़े में नहीं पड़ना चाहता।
लोग पछड़े में पड़ना नहीं चाहते, लगता है कि समाज कायर होता जा रहा है, कायरता आ रही लोगों में।
नहीं, ऐसी बात नहीं है, कायरता कुछ भी नहीं है। बस ये है कि समाज जो है वो सिर्फ डर रहा है, उसके अंदर डर बैठा हुआ है कि हर तरीके से कि पुलिस से लेकर के और चीज़ों से लेकर के लोगों के अंदर आज भी मानवता है और लोग आज भी लोगों से जुड़े हुए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ डर है पुलिस का और चीज़ों का, अपना काम धाम छोड़ के आदमी लगता है, फिर किसी की मदद करता है, लास्ट में वही प्रताड़ित किया जाता है, सब, सब लोग उसी को प्रताड़ित करते हैं। वो सोचता है क्यों हम इस चक्कर में पड़ें, बस यही सब बातें हैं।
पहले भी तो यही पुलिस थी और लोग मदद भी करते थे एक दूसरे की।
नहीं, पुलिस थी, वो बात आपकी ठीक है, तब का समाज एक अलग था। आज की डेट में मोबाइल आदमी उसको छोड़ के वीडियो बना के फेसबुक इंस्टाग्राम में डाल के अपने लाइक्स लेना चाहता है, लेकिन वो
मदद नहीं करना चाहता। क्यों नहीं करना चाहता?
करना इसलिए नहीं चाहता कि आज की जनरेशन जो है वो पहले लोग गुल्ली डंडा खेलते थे, क्रिकेट खेलते थे, कंचे खेलते थे, संग बैठ के जाते थे, खाते। आज की डेट में मोबाइल में लगे पड़े हैं, फ्रेंड रिक्वेस्ट, दोस्ती यारी मोबाइल की है, लोगों के साथ जुड़ाव है ही नहीं। घर के पड़ोस में अगर बच्चे को मार रहे हैं तो कहेंगे अरे चलो तुम क्यों जा रहे हो, मेरा बच्चा बड़ा अच्छा है, पढ़ाकू है, वो बर्बाद लड़का है। ये सब बातें होती रहती हैं। तो समाज में लोग यही सब चीज़ें करके मोबाइल के जनरेशन ही लोगों को खा गई है।
मेन कारण
क्या लगता है वैसे बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा आपने उठाया कि मोबाइल की जो जनरेशन है वो एक दूसरे की मदद नहीं करती, एकाकी होती जा रही है, एक दूसरे से जुड़ाव नहीं है। क्या ये भी एक कारण है कि लोग एक दूसरे की मदद करने के सामने नहीं आ रहे हैं?
मोबाइल में इस समय आदमी अपने में खो गया, केवल अपने से मतलब है इस समय, बाकी अगल बगल क्या हो रहा है, बहुत ही कम आदमी, सौ में से एक आदमी मिलेगा जो मदद करने के लिए जाएगा या जो दिलेर रखता हो, बाकी कोई नहीं जाता। तो सोचता हम क्यों पड़े पछड़े, जब हमारे ऊपर होगी तो देखा जाएगा। सबसे बड़ी आज समस्या में ये दिक्कत है कि जब हमारे ऊपर आएगा हम देखेंगे पड़ोस में क्या हो रहा है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। ये सबसे बड़ी समस्या है।
आंखों के सामने चाहे हत्या हो जाए, दिल्ली से एक वीडियो सामने आया था, एक लड़की की निर्ममता से हत्या की जा रही, तमाम लोग वहां से गुजर रहे थे, लोगों ने देखा ही नहीं, कुछ लोगों ने वीडियो बनाकर उसको वायरल कर दिया। क्यों है, क्यों ये हालात पैदा हो रहे हैं?
जैसे आपने बताया कि संवेदनशीलता कम हो गई है या लोगों की मानवता कम हो गई है, तो ऐसा मैं इसको नहीं मानता हूँ। संवेदनशीलता भी है, मानवता भी है, लेकिन अभी एक बात आई है कि लोगों में भय रहता है कि ऐसा ना हो कि मैं इसको इस मामले में पढ़ूँ, पचड़ा शब्द में प्रयोग नहीं करूँगा, मैं इसको मामले के शब्द का प्रयोग कर रहा हूँ, कोई मामले में पढ़ूँ, ऐसा ना मैं ही स्वयं फंस जाऊँ इसमें। तो इस तरह का डर लोगों में होने के कारण वो उसको अवॉइड कर जाते हैं ज़्यादातर। और कुछ लोग हैं ऐसे आज भी समाज में जो मदद करते हैं। मैंने बहुत से मामले देखे हैं, एक्सीडेंट हुआ है तो एक्सीडेंट में लोगों ने वहाँ पर खड़े होकर उसकी मदद की है, वहाँ अस्पताल तक पहुँचाने का कार्य किया है। लेकिन क्या है कि बहुत अभी पूरे समाज में इस तरह का माहौल नहीं है। ये बहुत चंद और बहुत कम लोग ऐसा प्रयास करते हैं कि ऐसे मौके पर घटना हुई या कोई दुर्घटना हुई, एक्सीडेंट हुआ या कोई मर्डर हुआ है, तो बहुत कम लोग उसमें सहयोग करते हैं। लेकिन यह है कि आपकी पहल से मुझे लगता है समाज में इस तरह की जागरूकता पैदा होगी। और प्रशासन को मैं एक और सुझाव देना चाहूँगा कि प्रशासन को और कानून व्यवस्था है इसकी जानकारी आम जनता तक पहुँचाएं और ये बताएं कि इस तरह की मदद करने से या इस तरह की पहल करने से आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। और पुलिस कोई शिकायत करने जाता है, जाती है, जाता है व्यक्ति तो पुलिस की मदद करे कि भाई तुमने यहाँ शिकायत करने आए तो हम तुम्ही से इंक्वायरी ना करें, बल्कि प्रयास ये करें कि हम तुम, तुम सूचना लेकर आए हो, इसकी मदद की है तो तुमको हम सुरक्षित रखें और तुम सेफ हो, इस टाइप का आश्वासन दें। हमें लगता है इस तरह से आगे चल के लोगों में जागरूकता पैदा होगी और हमें आगे चल के संवेदनशीलता या जो मानवता जैसी बात है वो और बढ़ेगी।
भाई साहब, क्यों इस तरीके का वक्त आ गया कि लोग एक दूसरे की मदद नहीं करते, लोग हिंसा होते हुए देखते हैं लेकिन सामने नहीं आते?
भाई साहब, बात यह है कि वो आप पहले भैया ने भी पहले इस बात को बताया है कि आज का जो आदमी है वो ये क्या समझता है कि मैं इसके साथ हेल्प करूंगा तो ये आगे इसके आना नहीं है, इसलिए मैं इसकी हेल्प क्यों करूं। सबसे बड़ी बात यह कि आदमी आगे आना चाहता ही नहीं है। तो अगर जो भी आदमी आगे आ जाएगा वो जैसे भैया ने भी बताया कि पुलिस पर जाना पड़ेगा, बार बार चक्कर लगाने पड़ेंगे, इस तरह कोई आदमी टाइम निकालता नहीं कि भाई मतलब जो है हम उनके पास बार बार इनके साथ पुलिस के पास जाएं और उनके साथ जो है बार बार इनके साथ जो है हम सारा डिस्कशन करें और अपना टाइम ख़राब करें। लेकिन
मानव के जीवन से ज़्यादा कीमती तो कोई चीज़ नहीं, इसके बाद भी
बिल्कुल आपकी बात जायज़ है, लेकिन सम, सम, समस्या क्या है, जब अपने पर बात पड़ती है तब वो आदमी को ये जागरूकता पैदा होती है कि हाँ इसके साथ हमने जो है ये हेल्प करी थी, वो आज जो है वो काम आ रही है, तो इनके साथ हेल्प करनी चाहिए थी। आज जब हमारे पर आई तो जब ये नहीं आते हैं ना तो हम ये तकलीफ होती है हमको कि यार इन, ये नहीं आ रहे हमारे। आज के जो लोगों में ये धारणा, और जो भैया ने बताया कि मोबाइल वाला प्रॉब्लम थी, मोबाइल वाली प्रॉब्लम तो जब घर घर को ही उन्होंने मोबाइल ने अलग कर दिया, माँ बाप को बच्चों को सबको अलग कर दिया। माँ अगर आपके पास मोबाइल है और सब बच्चा भी अलग लगा हुआ है मोबाइल पे, डैडी भी अलग लगे हुए हैं, मम्मी भी अलग लगी हुई है, और उसके बाद क्या होता है, जरा डैडी का फ़ोन आया, डैडी वहाँ पर बैठ के बात नहीं करते, वो उठ के तुरंत बाहर आ जाएंगे। इवन जब बच्चे का फ़ोन आता है तो बच्चा उसी मोबाइल को सेम पोजीशन में ही वो भी बाहर आ जाता है, और जब वो बाहर आता है तो पेरेंट्स उनको कहते हैं क्या बात है तुम सारा दिन मोबाइल पे लगे रहते हो। अपने को वो कभी भी नहीं जज करते कि मैं क्या कर रहा हूँ।
मोबाइल को आप भी एक कारण मानते हैं। भाई साहब, भाई साहब क्या लगता है आपको, क्यों लगातार इस तरीके की घटनाएं सामने आ रही हैं कि हादसा हो जाता है, लोगों का मर्डर हो जाता है, लोग एक दूसरे को पीट रहे होते हैं, लोग वीडियो बना करके तो वायरल करते हैं लेकिन मदद नहीं करते?
मोबाइल एक मुद्दा नहीं है, मुद्दा एक ये चीज़ का है कि लोगों के अंदर कितनी इंसानियत बची है कि नहीं बची है। मोबाइल से अब कोई काम गलत होता है, लोग उसकी वीडियो बनाते हैं, भले वो अपने स्वार्थ के लिए बना रहा है कि मैं फेमस हो जाऊँगा या ये मतलब मेरी तरक्की हो जाएगी, लेकिन उसको चार लोग कौन सी उससे देख रहे हैं, नज़र से देख रहे हैं। कोई इंसान उसको देख के और सीख लेता है कि हाँ मैं भी इसकी मदद करूँगा। कोई इंसान उसकी वीडियो बना रहा है, कोई गरीब है या कोई ऐसी पीड़ा में पड़ा हुआ है, लोग उसकी मदद भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। वो भले अपने पैसे कमाने का जरिया बनाए हुए है, लेकिन उससे और लोग कितना देख रहे हैं और सीख रहे हैं कि हाँ मैं भी आगे चल के ये काम करूँगा, तो इससे मतलब मेरा भी आगे एक पहचान बनेगी।
भाई साहब, क्या इंसानियत खत्म हो रही है या फिर लोगों में कायरता बढ़ रही है?
नहीं, इंसानियत नहीं खत्म हो रही है। मैं आपके चैनल के एक माध्यम से बात, जैसे आपने दुर्घटना एक्सीडेंट वाले हैं तो एक ये चल आप लोग चैनल के आदमी शासन प्रशासन तक खबर पहुंचा सकते हैं। जैसे किसी व्यक्ति की एनीवन दुर्घटना हुई, सबसे पहले ये करना चाहिए, कोई भी व्यक्ति नहीं जो पास का हॉस्पिटल सबसे पहले ट्रीटमेंट पे वहाँ पहुँचाए, वो उसके बाद फिर आदमी छोड़ करके चला जाए। ये अस्पताल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अधिकारियों को सूचित करे, फिर जो समुचित इलाज हो जहाँ ये हो, और जो व्यक्ति लेके आए उससे फालतू फंड का कोई क्वेश्चन नहीं किया जाए। बस ज़्यादा से ज़्यादा ये पूछे कि फलाने व्यक्ति आपको कहाँ मिला था, क्योंकि जब आते तो पुलिस उससे ज़्यादा आदमी आज किसी की मदद से नहीं घबराता, पुलिस से घबराता कि दादा, फिर वो कहेगा अच्छा, फिर कहता अच्छा भैया कितना चाहिए पैसा, वो करके ये पुलिस सौदा करती, आदमी मेन घबराता इसलिए जो मजबूत आदमी है वो तो कर देता, कहता ठीक है मैं कर, इस चीज़ को हटना चाहिए, जो मेरा ये मानना है। अगर ये हो गया तो कोई भी दिक्कत नहीं, कोई कोई मेरे ख्याल से ना दुर्घटना में कोई व्यक्ति मरेगा और सुरक्षित सीधे उसको जीवन मिलेगा। फर्स्ट ट्रीटमेंट सबसे पहले जरूरी है, और कोई भी अस्पताल चाहे प्राइवेट कोई भी ये करने के मना नहीं करेगा कोई दुर्घटना का व्यक्ति आए, सबसे पहले उसका फर्स्ट एड देंगे, फिर जो संबंधित अधिकारी को चाहे सरकारी जहां उसको इनके सूचित करके खबर फिर उनको करके अस्पताल में आप शिफ्ट कराएं। ये है मेरा निवेदन।
शासन प्रशासन भी लगातार इस तरीके की बातें कहता है कि आप किसी की अगर मदद करते हैं तो आपको परेशान नहीं किया जाएगा। इसको लेकर के टीवी में विज्ञापन भी चलते हैं, लेकिन फिर भी जमीनी हकीकत क्या क्या लगता है वाकई में लोगों को परेशान किया जाता है?
मैं चाहता ये हूँ कि जो पुलिस के पास लोग जाते हैं उसमें उनकी सुनी जाए। अच्छा, दस दस नब्बे नंबर मिलाया जाता है तो उस पर कोई मिलता ही नहीं कॉल पर। अब उस ये घटना जो दिल्ली वाली हुई, इसमें उस सब घूम आया, पूरे शहर में घूम आया, लेकिन उसको किसी पुलिस वाले ने टच नहीं किया कि रात में नशे में था, ग्यारह बजे पहुंचा हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल में कुछ नहीं हुआ उसके साथ। तो ये सब क्या है? ये पुलिस को, सरकार को सोचना चाहिए कि पब्लिक को भी साथ देना चाहिए उसका। अगर ऐसा कुछ होता है तो पब्लिक को एकजुट हो जाना चाहिए। जितने हिंदू संगठन हैं इनको सब मिल करके ये बात उठानी चाहिए आगे तक। सरकार में नेता कुछ नहीं करता, हम लोग अगर मिल जाएंगे, जन जन मिल जाएंगे तो जन समस्या हल हो जाएगी।
जन ही तो नहीं मिल रहा है, बात तो यही हो रही है कि आदमी ही आदमी की मदद नहीं कर रहा है।
संवेदनाओं की कमी है लोगों के अंदर। लोग चाहते हैं दूसरों को बवाल हटा हटाना चाहते हैं ना, बवाल नहीं समझना चाहिए। वो अपने घर की समस्या को समझ के अगर काम करेंगे तो आगे इस देश बढ़ सकता है।
क्या लगता है भाई साहब, क्यों लोग एक दूसरे की मदद करने से कतरा रहे हैं इस समय?
जी सर, ये है कि एक दूसरे का बनना नहीं चाहता, एक दूसरे को भड़काता है लोग, क्या समझे? अगर जो जन सेवा है सर, तो मान लीजिए एक समाज से चलना चाहिए ना।
कोई किसी को पीट रहा है लेकिन कोई किसी को बचाता नहीं,
जी सर।
क्यों?
क्यों? इसलिए कि मान लीजिएगा सर, पुलिस के उसमें नहीं पड़ना चाहिए, ज़्यादा
पढ़ना चाहते हैं लोग।
तो कानपुर के लोग हैं, कानपुर के लोगों की राय आपने जानी, जिनमें से सबसे प्रमुख राय यही है, लोगों का कहना है कि लोग कानून के पचड़े में नहीं पड़ना चाहते।
पढ़ना चाहते लोग।
दरअसल लोग किसी की अगर मदद करते हैं तो कई बार पुलिस उनसे सवाल जवाब करती है और कई बार उन्हें था, थाने चौकियों में बुलाया जाता है। लोगों का समय बर्बाद होता है, लोगों को लगता है कि वो कहीं कानूनी पचड़े में ना फंस जाएं। वहीं दूसरी सबसे अहम बात यह है कि तमाम लोग अब एकाकी होते जा रहे हैं, खुद के बारे में सोचते हैं, दूसरों के बारे में बात नहीं करते, क्योंकि लोग मोबाइल पर ही अपना सबसे ज़्यादा समय व्यतीत करते हैं, सामाजिक नहीं हो रहे हैं। यही वजह है कि उनके सामने अगर कोई घटना घटती है तब भी उनकी संवेदनाएं जागती नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट सिंह के साथ श्याम तिवारी, News State Kanpur.